तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें चेनिंगर को दिखाया जाता है, जो कि Haochen को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और वो वेंगुन से पूछती है कि Haochen अभी तक यहाँ पर क्यों नहीं आया है। जहाँ पर हमें सीमा सियान को दिखाया जाता है और वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान था और वो कहता है कि हमें बाहर जाकर इसके बारे में पता लगाना चाहिए। पर हमें लिन को दिखाया जाता है, जो कि मना कर देता है और कहता है कि हमें उस पर भरोसा रखना चाहिए। और वैसे भी प्रिंसेस हमारे पास में है, जिसकी वजह से जो अहबाव है, वो Haochen के साथ में कुछ भी नहीं करेगा। जहाँ पर हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है, जो कि उन सभी के बातों को काफ़ी ज़्यादा गौर के साथ में सुन रही होती है। तभी उसका जो चेस्ट होता है, वो काफ़ी ज़्यादा जोड़ों के साथ में चमकना स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुकी थी। वहीं हम हान को देखते हैं, जो कि इस चीज़ को नोटिस कर लेता है और वो आगे बढ़ता है और अपने स्वॉर्ड को उसके गले पर रख देता है। और वो उससे पूछता है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या करना चाहती हो, जहाँ पर हमें प्रिंसेस को दिखाया जाता है, जो कि कहती है कि ऑलरेडी मैं तुम्हारे कैप्चर में हूँ तो आखिर मैं यहाँ पर क्या कर सकती हूँ। जहाँ पर हमें लिन को दिखाया जाता है, जो कि आगे बढ़ता है और वो हान को शांत कराता है, तभी वहाँ पर फॉर्मेशन एक्टिवेट हो जाती है। और हमें Haochen को दिखाया जाता है, जो कि कार्ड को लेकर वहाँ पर आ चुका था, पर हमें Haochen को दिखाया जाता है, जिसकी हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी थी। और वो आते के साथ ही नीचे गिर जाता है। साथ ही हमें कार्ड को दिखाया जाता है, जो कि बेहोश पड़ी थी। वहाँ पर मौजूद बंदे इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुके थे और वो सभी Haochen के हालात को देखना स्टार्ट कर देते हैं। पर उन सभी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उनके कैप्टन के साथ में क्या हुआ है, आखिर वो इतना ज़्यादा घायल कैसे हो चुके हैं। जहाँ पर हम लिन को देखते हैं, जो कि उसको पिल भी खिलाता है, पर उसके पिल का असर उस पर नहीं होता है। जहाँ पर हम सीमा सियान को देखते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करना स्टार्ट कर देता है और वो कहता है कि मैं यूजलेस हूँ। वो सभी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे थे, पर तभी Haochen का फोड़े चमकना स्टार्ट हो जाता है और हमें नेचर गॉडेस को दिखाया जाता है, जो कि वहां पर आ चुकी थी, जो कि Haochen के हालात को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी। जहां पर हमें उन सभी बंदों को दिखाया जाता है, जो कि नेचर गॉडेस को यहाँ पर देखकर काफी ज्यादा खुश हो चुके थे और वो सभी रिक्वेस्ट करते हैं और कहते हैं कि आपको इसको हील करना होगा। जहाँ पर हम नेचर गॉडेस को देखते हैं, जो कि इनको देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी और इसके बाद वो कहती है कि इन दोनों की हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी है और कहती है कि अगर मुझे इन दोनों को ठीक करना है तो मुझे काफी ज्यादा पावर का यूज करना पड़ेगा। और इसके बाद वो नेचर गॉडेस के रेप्लिका को समन कर लेती है और इसके बाद वो अपने पावर का यूज करके उसको हील करना स्टार्ट कर देती है। जहाँ पर हमें उन दोनों को दिखाया जाता है, जो कि हील हो चुके थे, पर उनकी कंडीशन अभी भी ठीक नहीं होती है। जहाँ पर हमें नेचर गॉडेस को दिखाया जाता है, जो कि काफी ज्यादा परेशान होती है। उन सभी के पूछने पर नेचर गॉडेस बताती है कि मैंने इन दोनों को हील कर दिया है, पर ये कब तक होश में आएंगे मुझे इसके बारे में पता नहीं है। और इसके बाद वो बताती है कि जो Haochen है उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी है और वो बताती है कि इसकी पूरी हड्डियां टूट चुकी थी, जिसकी वजह से इसको काफी ज्यादा पेन मिला होगा। और वो बताती है कि यह कब तक होश में आएगा मुझे इसके बारे में पता नहीं है। और रही कार्ड की बात, तो उसमें कोई भी गड़बड़ की बात नहीं है, बल्कि जब वो अपने गॉड के जागृति के प्रोसेस को कर रही थी तो उस दौरान उसके सोल को काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ चुका है, जिसकी वजह से उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी है। जहां पर हमें उन सभी बंदों को दिखाया जाता है, जो कि इन सभी बातों को सुनकर काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे और उन सभी को समझ में आ चुका था कि यहाँ पर इन दोनों का बच पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। और इसके बाद वो सभी डिसाइड करते हैं कि हमें किसी भी हालत में Haochen को होम टाउन में ले जाना होगा। पर इस दौरान उन सभी को काफी ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली थी। पर हमें हान को दिखाया जाता है जो कि सारे प्रॉब्लम को फेस करने के लिए रेडी था। वो सभी एग्रीड हो चुके थे, पर तभी वहाँ पर इलेवेंथ होली मास्टर आ जाता है जो कि उन सभी से कहता है कि तुम सभी जैसा सोच रहे हो वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है, जिसकी वजह से वो सभी काफी परेशान हो चुके थे और वो उसे पूछते हैं कि आखिर तुम क्या कहना चाहते हो। जहाँ पर हमें इलेवेंथ होली मास्टर को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि तुम सभी को पता नहीं होगा तो मैं तुम सभी को बता देना चाहता हूँ कि जो अबाव है उसने यहाँ पर एक ऑर्डर को पास कर दिया है और वो बताता है कि जब कायर ने यहाँ पर अपने पावर को अवे कर लिया था और उसने काफी बुरी तरीके से अबाव को हरा दिया था तो इसकी वजह से अबाव काफी ज्यादा हर्ट हो चुका है और वह किसी भी हालत में हम सभी को मारना चाहता है, जिसकी वजह से उसने यहाँ पर एक ऑर्डर को पास कर दिया है और जो भी बंदा हमको पकड़कर उसके सामने पेश करता है तो उसको काफी ज्यादा इनाम मिलेगा, जिसकी वजह से जितने भी डीमन टेरिटरी के बंदे हैं वो सभी हमारे खोज में निकल चुके हैं, जिसकी वजह से हमारा यहाँ से निकल पाना काफी ज्यादा मुश्किल है। जो सुनकर वो सभी भी काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे और वो सभी कहने लगते हैं कि सच में ये तो काफी ज्यादा क्रूअल है और कहते हैं कि अगर हम यहाँ से नहीं निकलते हैं तो इसकी वजह से हमारे जो कैप्टन है और जो उप कैप्टन है उनके मरने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाएंगी। अब इसकी वजह से वहां पर काफी ज्यादा टेंस माहौल हो चुका था, जहां पर हमें हान को दिखाया जाता है जो कि Haochen के साथ में बिताए हुए पलों को याद करना स्टार्ट कर देता है कि कैसे उन दोनों ने मिलकर साथ में कितने सारे फाइटों को किया था। और हान कहता है कि मुझे किसी भी हालत में Haochen को बचाना होगा और इसके बाद वो इलेवेंथ होली मास्टर के पास में आ जाता है और इसके बाद वो मैप को देखना स्टार्ट कर देता है तो उसको पता चलता है कि जितने भी डीमन थे वो सभी उसी रास्ते पर मौजूद है जिस रास्ते से ये सभी यहाँ पर आए थे। हान कहता है कि अगर हमें यहाँ से निकलना है तो हमें दूसरे रूट को लेना होगा और कहता है कि वेल हम जहाँ से आए थे वहाँ पर काफी ज्यादा डीमन मौजूद है जिसकी वजह से हम वहाँ से नहीं जा सकते हैं और कहता है कि हमें दूसरे रास्ते को अपनाना होगा और कहता है कि हमें पीछे की तरफ जाना होगा और कहता है कि अभी के टाइम में तो हम अपने होम टाउन में नहीं जा सकते हैं तो हमें ओझा सिटी में जाना होगा, जिस पर वो सभी मान जाते हैं। पर हमें मून प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़ती है और वो उन सभी से कहती है कि तुम सभी को दिमाग से काम लेना होगा और वो कहती है कि यहाँ पर अभी ऐसा कोई भी जगह मौजूद नहीं होगा जहाँ पर डीमंस मौजूद नहीं होंगे, जिसकी वजह से अगर तुम यहाँ से किसी भी क्षेत्र से जाते हो तो तुम सभी के पीछे काफी सारे डीमंस पड़ जाएंगे। जो सुनकर वो सभी काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे और उन सभी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हमें क्या करना चाहिए। जहाँ पर हम मून प्रिंसेस को देखते हैं जो कि उन सभी को बताती है कि अगर तुम सभी को यहाँ से सुरक्षित निकलना है तो तुम सभी को मिस्ट वाले एरिया से निकलना होगा, जो सुनकर वो सभी काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे और उन सभी को इसके बारे में पता नहीं था। प्रिंसेस उन सभी को बताती है कि यह जो जगह है वो काफी ज्यादा खतरनाक है, यहाँ पर डीमंस भी जाने से डरते हैं और बताती है कि आज से कुछ हजार साल पहले ये मिस्ट यहाँ पर अपीयर हो चुका था, जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं है। अगर यहाँ पर कोई भी डीमन जाता है तो वो दोबारा से जिंदा वापस नहीं आता है और अगर तुम सभी यहाँ पर एंटर कर जाते हो तो कोई भी डीमन तुम सभी का पीछा नहीं करेगा, जिसकी वजह से वो सभी काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। पर उन सभी के पास में कोई भी रास्ता मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से वो सभी मून प्रिंसेस के बात को मान जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें उस जगह का सीन दिखाया जाता है जहां पर Haochen फाइट कर रहा था, जहां पर हमें काफी सारे याक्स को दिखाया जाता है जो कि वहां पर पहरा दे रहे होते हैं। जहां पर हमें कुछ याक्स को दिखाया जाता है जो कि आपस में बात कर रहे थे और वो कहते हैं कि हमारा जो नसीब है वो काफी ज्यादा खराब है और कहते हैं कि आखिर वो बंदे यहाँ पर कैसे आएंगे, क्योंकि वो सभी तो यहाँ से भाग चुके हैं। जहाँ पर हमें एक याक को दिखाया जाता है जो कि उन सभी पर गुस्सा करना स्टार्ट कर देता है और उन सभी से कहता है कि तुम सभी को अपने काम पर ध्यान देना चाहिए। तो अभी उन सभी को वहाँ पर कुछ महसूस होती है, जिसकी वजह से वो सभी काफी ज्यादा अलर्ट हो चुके थे। और इसके बाद वो जब चेक करते हैं तो हमें मून प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर घायल अवस्था में होती है। अब मून प्रिंसेस को देखकर वो सभी काफी ज्यादा खुश हो चुके थे और वो सभी उसके पास में आ जाते हैं और मून प्रिंसेस से उसके हालात के बारे में पूछना स्टार्ट कर देते हैं, जहां पर हमें मून प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि उन सभी को अपने तरफ अट्रैक्ट कर लेती है, जिसकी वजह से जो Haochen के टीम मेंबर्स होते हैं वो उन सभी के पीछे से निकल जाते हैं। जहां पर हमें मून प्रिंसेस को दिखाया जाता है जो कि कहती है कि Haochen जो कार्ड का सील था वो मेरे ऊपर से हट चुका है, जिसकी वजह से ये मेरा आखिरी बार है जब मैं तुम सभी की मदद कर रही हूँ। वहीं हमें Haochen के टीम मेंबर्स को दिखाया जाता है जो कि पीछे से निकल चुके थे। इसके बाद हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जब वो सभी यहाँ से निकलने वाले थे, पर हमें हान को दिखाया जाता है जो कि मून प्रिंसेस के बातों पर भरोसा करने के लिए रेडी नहीं था, पर वहाँ पर जितने भी बंदे मौजूद थे उन सभी को मून प्रिंसेस के बातों पर यकीन हो चुका था और वो सभी कहते हैं कि हाँ तुमको टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, हम तुम्हारा पूरा साथ देंगे। जहाँ पर हम हान को देखते हैं जो कि कहता है कि ठीक है, अगर तुम सभी हमारे साथ में आने के लिए रेडी हो तो मैं भी रेडी हूँ। जहाँ पर हमें बटलर को दिखाया जाता है जो कि उन सभी को बताता है कि अगर तुम सभी यहाँ से वापस चले जाते हो तो तुम सभी चाहकर भी इटर्निटी टावर के अंदर नहीं आ पाओगे, क्योंकि हमारे जो मालिक है वो अभी के टाइम में बेहोश पड़े हैं, जिसकी वजह से तुम सभी यहाँ से निकल तो सकते हो पर तुम सभी यहाँ पर एंटर नहीं कर सकते हो। वो सभी कहते हैं कि हमें इसके बारे में परवाह नहीं है और इसके बाद वो सभी बाहर चले जाते हैं, पर वो बाहर जाने से पहले कार्ड को वहीं पर छोड़ देते हैं क्योंकि वो एक साथ में दो बंदों को केयर नहीं कर सकते थे। तो नेक्स्ट सीन में हमें हान को दिखाया जाता है जो कि लिन से कहता है कि तुम्हें अपने मैजिक का यूज करके रूट के बारे में पता लगाना होगा और तुमको पता लगाना होगा कि वहाँ पर कितना ज्यादा डीमन मौजूद है। जहाँ पर हमें लिन को दिखाया जाता है जो कि अपने बर्ड का यूज करके वहाँ पर जितने भी डीमन थे उन सभी के बारे में पता लगाना स्टार्ट कर देता है और रास्ता सेफ है कि नहीं इसके बारे में उन सभी को बताता है। अब सारी बातें क्लियर हो जाने के बाद वो सभी काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। अगले सीन में हमें काफी सारे डीमंस को दिखाया जाता है जो कि मरे पड़े थे, वहां पर उनके साथी भी आ चुके थे। जहां पर हमें बकरे वाले डीमन को दिखाया जाता है जो कि सभी चीजों को इन्वेस्टिगेट करना स्टार्ट कर देता है। तो उसको पता चलता है कि उसके जितने भी साथी थे वो सभी हाल ही में मरे हैं, जिसकी वजह से वो समझ जाता है कि इनको मारने वाला जो भी बंदा है, वो ज़्यादा दूर नहीं गया होगा, जो सुनकर वहाँ पर और भी काफ़ी सारे कैटेगरी के डीमन थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके थे और वो सभी रस करना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि वो सभी पहले Haochen के टीम मेंबर्स को पकड़ना चाहते थे, ताकि वो सभी अच्छे इनाम को पा सके। तो अगले सीन में हमें Haochen के टीम मेंबर्स को दिखाया जाता है, जिनके पीछे काफ़ी सारे डीमंस पड़े हुए थे और हमें उन सभी बंदों को दिखाया जाता है, जो कि काफ़ी तेज़ी के साथ में आगे बढ़ रहे थे, जहाँ पर हम हान को देखते हैं, जो कि इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डीमंस होते हैं। वहीं पर हमें कुछ डीमन को दिखाया जाता है, जो कि आपस में फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं और वो कहते हैं कि ये जो भी बंदे हैं, वो हमसे बिलोंग करते हैं, हम सबसे पहले इनको पकड़ेंगे, जिसकी वजह से उन दोनों के बीच में फाइट होना स्टार्ट हो जाती है, जहाँ पर हम हान को देखते हैं, जो कि इन सभी चीज़ों के बीच में एक मौका पाता है। तभी हमें कुछ डीमन को दिखाया जाता है, जो कि उन पर अटैक करने वाला था, पर हमें इलेवेंथ होली मास्टर और ट्वेल्थ होली मास्टर को दिखाया जाता है, जो कि बाहर आ जाते हैं और उनको बचा लेते हैं और खुद ही आगे फाइट करने के लिए चले जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें काफ़ी सारे डीमंस को दिखाया जाता है, जो कि चेनिंगर का पीछा कर रहे थे, जहाँ पर हमें चेनिंगर को दिखाया जाता है, जो कि उन सभी को लेकर वेंगुन के पास में आ जाती है, जहाँ पर हम वेंगुन को देखते हैं, जो कि अपने पावर का यूज़ करके उन सभी को एक ही झटके में मार देती है। नेक्स्ट सीन में हमें उन सभी को दिखाया जाता है, जो कि एक जगह पर आ चुके थे और उन सभी की हालत काफ़ी ज़्यादा खराब थी। लिन भी अपने पास से गोलियों को निकालता है तो उसको पता चलता है कि उसके पास में काफ़ी ज़्यादा कम गोलियाँ बची हुई है, पर वो इस बात पर ध्यान नहीं देता और वो रिकवरी गोली को उन सभी को दे देता है खाने के लिए। नेक्स्ट सीन में हमें हान को दिखाया जाता है, जो कि अपने प्लान को बना रहा था और वो सभी अपने प्लान को फॉलो करते हुए आगे बढ़ रहे थे। तभी हमें उस बकरे वाले डीमन को दिखाया जाता है, जो कि सामने आ जाता है और वो हान से कहता है कि तुम सभी को क्या लगता है, तुम सभी हमारे हाथ से बचकर निकल पाओगे और वो काफ़ी जोरों के साथ में हंसना स्टार्ट कर देता है। पर तभी वहाँ पर दूसरे डीमन क्लैन के भी बंदे आ जाते हैं, जो कि बकरे वाले डीमन क्लैन से कहते हैं कि ये मेरे शिकार है तो तुम सभी को पीछे हट जाना चाहिए, जिसकी वजह से उन दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट होना स्टार्ट हो जाती है। पर तभी वहाँ पर हमें लिन और वेंगुन को दिखाया जाता है, जो कि अपने पीछे गोल्डन क्रो बंदों को भी लेकर आ जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर तीन क्लैन के बंदे आ चुके थे, जिसकी वजह से वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मिस क्रिएट हो जाती है और वो सभी आपस में फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं और वो सभी कहते हैं कि ये मेरा शिकार है तो कोई कहता है कि ये मेरा शिकार है। तभी हमें हान को दिखाया जाता है, जो कि मैकडोनाल्ड को रेडी हो जाने को बोलता है, जिसके बाद मैकडोनाल्ड एक क्रो का रूप ले लेता है और वो एक डीमन पर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से उन सभी डीमंस के साथ में फाइट होना स्टार्ट हो जाती है और वो सभी काफ़ी ब्रूटल तरीके से एक दूसरे के साथ में फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। इसके बाद हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हान ने इसके बारे में पहले से ही प्रिडिक्ट कर लिया था और उसने इस प्लान को पहले ही बना लिया था, फूट करो और राज डालो। और यहाँ पर ऐसा ही हो रहा था, वो सारे डीमन एक साथ में फाइट कर रहे थे, जहाँ पर हमें हान को दिखाया जाता है और वो भी डीमंस को मार रहा था। साथ ही हमें उसके साथियों को भी दिखाया जाता है, जो कि अपने आस वाले डीमन को मार रहे थे।
वहीं हमें हान को दिखाया जाता है जो कि अपने क्यूब वाले टेक्निक को एक्टिवेट कर लेता है और वो एक ही झटके में काफी सारे डीमंस को मार देता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि वो सभी बचकर निकल चुके थे, जहाँ पर हमें चेनिंगर को दिखाया जाता है जिसको अपने सामने वही मिस्ट वाला धुआं दिखाई देता है और वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है और वो बताती है कि हम उस जगह पर आ चुके हैं, जिसके बाद वो सभी काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं और वो सभी काफी ज्यादा खुश थे क्योंकि उन सभी को लग रहा था कि वो सभी बच सकते हैं, पर तभी उन पर अटैक होना स्टार्ट हो जाती है और हमें दिखाया जाता है कि जो बकरा वाला डीमन था वो वहां पर आ चुका था जो कि काफी ज्यादा गुस्से में था और वो उन सभी से कहता है कि आखिर तुम सभी की हिम्मत कैसे हुई हम सभी को वहां पर फाइट करने के लिए फंसाकर यहाँ पर आने की। इसके बाद हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हमें पता चलता है कि उस डीमन ने वहां पर मौजूद सारे डीमन क्लैन के बंदों को मार दिया था। जहाँ पर हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जो कि हान के सामने आता है और वो उससे कहता है कि तुम्हें यहाँ पर स्ट्रगल करने की कोई भी जरूरत नहीं है, तुम सभी को यहाँ पर सरेंडर कर देना चाहिए। पर वो सभी सरेंडर करने को रेडी नहीं होते हैं। जहाँ पर हमें उस डीमन को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि तुम सभी को क्या लगता है कि मैं इतनी आसानी से तुम सभी को यहाँ से जाने दूंगा, और वो कहता है कि जो Haochen है उसके बदले हमें काफी ज्यादा पैसा मिलने वाला है, तो मैं तुम सभी को यहाँ से जाने नहीं दूंगा। और वो उन सभी पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है जिसकी वजह से उन सभी की हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। वहीं पर हमें एक डीमन को दिखाया जाता है जो कि Haochen की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देता है। तभी Haochen के शरीर के अंदर से काफी ज्यादा पावर निकलना स्टार्ट हो जाती है जिसकी वजह से वो डीमन भी काफी ज्यादा परेशान हो चुका था। और हमें दिखाया जाता है कि वहां पर हाओयू आ चुका था जिसका एवोल्यूशन कंप्लीट हो चुका था और उसका एक सिर भी निकल चुका था और वो काफी ज्यादा पावरफुल हो चुका था। जहां पर हमें हाओयू को दिखाया जाता है जो कि इस बिहेवियर की वजह से काफी ज्यादा गुस्से में था और इसके बाद वो अपने पावर को एक्टिवेट कर लेता है और वो काफी ज्यादा गुस्से में था और इसके बाद वो अपने पावर का यूज करके उन डीमन पर अटैक कर देता है जिसकी वजह से उन सभी की हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। जिसके बाद हाओयू काफी जोरों के साथ में चिल्लाना स्टार्ट कर देता है और उसके चिल्लाने की वजह से ही आसपास में जितने भी डीमन थे वो सभी मारे जाते हैं। Haochen के कंडीशन को देखकर हाओयू काफी ज्यादा परेशान हो चुका था और इसके बाद वो अपने पावर का यूज करके उनको हील करना स्टार्ट कर देता है। वहां पर मौजूद बंदे भी हाओयू को यहाँ पर देखकर काफी ज्यादा खुश हो चुके थे। तो नेक्स्ट सीन में हमें Haochen को दिखाया जाता है जो कि होश में आ चुका था और वो हाओयू को अपने सामने देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाता है। तो अभी उसकी नजर अपने साथियों पर जाती है और वो अपने साथियों के हालात को देखकर काफी ज्यादा परेशान हो चुका था और वो उन सभी से माफी मांगता है और इसके बाद वो उन सभी से कार्ड के बारे में पूछता है। तो अभी उसका जो लॉकेट था वो काफी जोरों के साथ में चमकना स्टार्ट कर देता है। अगले सीन में हमें कार्ड को दिखाया जाता है जो कि होश में आ चुकी थी और वो होश में आते के साथ ही अपने नाइफ को लेकर आगे बढ़ती है और वो नेचर गॉडेस के गले पर अपने नाइफ को रख देती है। जहां पर हमें नेचर गॉडेस को दिखाया जाता है जो कि इस हरकत की वजह से काफी ज्यादा डर चुकी थी और वो कार्ड से कहती है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या करना चाहती हो। और इसी के साथ में इस एपिसोड का एक्सप्लेनेशन यहीं पे खत्म हो जाता है।